दोस्तों, क्योंकि अभी यूएस एम्बेसी ओपन हो गए हैं और you know जो प्रोसेस वीज़ा का जो भी प्रोसेस था जो स्लो चल रहा था अभी स्पीड अप हो जा रहा है, मतलब सितंबर से ऑफिशियली ओपन हो रहा है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये अपॉइंटमेंट भी मिल रहा है, वो उनको इंटरव्यू का डेट भी मिल रहा है और इंटरव्यू जाना भी चाहते हैं। दोस्तों क्योंकि ये सब अभी नॉर्मल हो चुका है, लोगों को और भी कुछ क्वेश्चन है, क्योंकि वो बोल रहे हैं कि इमिग्रेशन में क्या होता है उसका वीडियो बनाइए, b1 b2 visa का क्वेश्चन आंसर्स क्या होता है उसका वीडियो बनाइए, या फिर any other related services b1 b2 visa का प्रोसेस क्या होता है उस पर वीडियो बनाइए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि एयरपोर्ट में आज के दिन में, मतलब ये रिसेंट टाइम पे 2022 में क्या immigration questions पूछते हैं। I repeat, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि immigration questions क्या पूछते हैं एयरपोर्ट में जब आप इंडिया से चेक इन करते हो, फ्लाइट लेते हो और फिर यूएसए में जब लैंड करते हो वहाँ पे क्या क्वेश्चंस पूछते हैं। तो चलिए ये आज का वीडियो शुरू करते हैं। और इस चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को हिट भी कर सकते हैं, अगर अच्छा लगे तो ही सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मान लीजिए कि आप घर से निकले और एयरपोर्ट पहुंच गए इंडिया में, इंडियन एयरपोर्ट। फर्स्ट थिंग आप नो एंट्रेंस पे जाओगे, नॉर्मल चेक इन रहेगा, उसके बाद काउंटर पे जाओगे, मतलब दो चीज़, एक तो बोर्डिंग करने के लिए, अनबोर्डिंग, स्टैंपिंग करने के लिए, प्लस आप ये जो भी चेक इन बैग है आप चेक इन करने के लिए जाओगे। वहाँ पे 99% दोस्तों आपको कोई सवाल नहीं पूछेंगे क्योंकि उनका काम ही नहीं है। हाँ, 1% चांस है कि आपको सवाल पूछ सकते हैं क्योंकि ये इंटरनेशनल ट्रिप है, अगर उनको डाउट लगे तो कर सकते हैं, क्योंकि उनका डायरेक्ट अथॉरिटी नहीं बोलूँगा, वो इनडायरेक्टली मतलब सपोर्ट करने के लिए। मान लीजिए कि वो भी क्लियर हो गया, वहाँ पे कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आप डायरेक्टली जाओगे इंटरनेशनल इमिग्रेशन पे दोस्तों। लेकिन दोस्तों वहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन मैं देखिए यहाँ पे मेंशन करूँगा, ये US immigration का क्वेश्चन हो या फिर यूएस में लैंड करने का क्वेश्चन हो, ऐसा नहीं होगा, सिंपल सा क्वेश्चन होगा। फर्स्ट थिंग वो आपको पासपोर्ट लेंगे, सिंपल थिंग, पासपोर्ट में वीज़ा आएगा, पहली बात वीज़ा देखेंगे, अगर वीज़ा है तो अगला क्वेश्चन पूछेंगे, वीज़ा नहीं हो तो वापस भेज देंगे, राइट। तो वो देखेंगे पासपोर्ट में, आपको देखेंगे, मैच कर लिया, वीज़ा देखेंगे, फाइन, वैलिडिटी चेक करेंगे। वह सब करने के बाद एक दो सवाल पूछेंगे इंडिया में कि भाई कहाँ पे जा रहे हो, वहाँ पे लिखा है, टिकट भी लिया है, उसमें क्लियरली मेंशन किया कि कहाँ जा रहा हूँ, फिर भी वो पूछेंगे कहाँ पे जा रहे हो, आपको क्लियरली मेंशन करना पड़ेगा कि कहाँ जा रहे हो। ये मत बोलना कि मैं यूएस जा रहा हूँ, भाई अब यूएस का फ्लाइट बुक किया हो, यूएस वीज़ा है तो ऑब्वियसली यूएस जा रहे हो, लेकिन आपको क्लियरली बोलना पड़ेगा कि यूएस में कहाँ पे जा रहे हो एग्जैक्टली, पूरा एड्रेस बोलने की जरूरत नहीं है। बोल सकते कि I am going to New Jersey और न्यूयॉर्क और you know anything Phoenix etcetera, exactly city का नाम बता सकते हैं ताकि उनको लगे कि भाई ये रेडी करके आया है, जेन्युइन केस के लिए जा रहा है। आप सीधा बोलोगे यूएस में जा रहा हूँ, फिर पूछेंगे वेयर you are going, मैं यूएस में जा रहा हूँ, मतलब आपको पता नहीं कि कहाँ जा रहे हो, राइट। तो वो एक क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन वो पूछेंगे किस काम के लिए जा रहे हो, why are you going to US, मतलब राइट, इंडिया में पूछेंगे, आपको सेम वही बताना पड़ेगा कि भाई इस फलाना काम के लिए जा रहा हूँ। अगर किसी से मिलने के लिए जा रहे हो तो बोलिए कि मिलने के लिए जा रहा हूँ, या फिर टूरिज्म के लिए जा रहे हो तो टूरिज्म के लिए जा रहा हूँ। लेकिन वहाँ पे जब भी जैसा आप बोलोगे कि टूरिज्म के लिए जा रहा हूँ, वो क्रॉस क्वेश्चन करेंगे कि कितने दिन के लिए और कहाँ कहाँ जा रहे हो, तो तैयार रहिए कि इस सवाल का आंसर देने के लिए।
ठीक है। उसके बाद अगर आप ऑफिशियल वीज़ा पे जा रहे हो बी वन पे, वो पूछ सकते हैं कि क्या क्यों जा रहे हो, आप बोलोगे कि बिजनेस मीटिंग के लिए, किस तरह का मीटिंग, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा लेकिन पूछेंगे, या फिर किसी ट्रेनिंग के लिए। बस एक दो क्वेश्चन में आपका एक मिनट या नहीं थर्टी फोर्टी सेकेंड के अंदर आपका इमिग्रेशन हो जाएगा। तो ये होने के बाद आपको सिक्योरिटी चेक करना पड़ेगा, इंटरनेशनल सिक्योरिटी चेक। उसके बाद लॉन्च में जाओगे, उसके बाद आपके गेट जो भी फ्लाइट का जहाँ पे गेट है वहाँ पे जाओगे दोस्तों। हो गया इंडिया का इमिग्रेशन क्लियरेंस 99.00000% जो भी है, ऑलमोस्ट 100% इंडिया में क्लियरेंस हो जाता है, unless if you have any issues in your passport और वीज़ा। वीज़ा में तो इश्यू नहीं होता है, अगर आपके पासपोर्ट में कोई इश्यू है तो अटक सकते हो, नहीं तो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप देखिए डायरेक्टली यूएस का फ्लाइट तो कभी होता नहीं है, मैं तो दिखा नहीं हूँ। यहाँ से लंदन जाओगे, लंदन टू यूएस जाओगे, या फिर यहाँ से दुबई जाओगे, दुबई टू यूएस, या, या फिर यहाँ से दोहा जाओगे, दोहा टू यूएस। मैं गया था यहाँ से दोहा, दोहा टू यूएस, ठीक है। मैं उतरा था लॉस एंजलिस में। तो मान लीजिए आपने देखिए अब कनेक्टिंग फ्लाइट आपको लंदन में या फिर नो क्या बोलते हैं दोहा में रहेगा, वहाँ पे कोई इमिग्रेशन या पे कुछ नहीं होता क्योंकि आप एयरपोर्ट के बाहर जाओगे नहीं, कनेक्टिविटी लाउंज में रहोगे, कनेक्टिविटी में इस गेट से निकल, एक गेट से निकल के दूसरे गेट में जाओगे, वहाँ पे कुछ नहीं, राइट, हो गया। आप मान लीजिए कि फाइनल डेस्टिनेशन यूएसए में उतर गए, यहाँ आता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपका क्वेश्चन जिस चीज़ के लिए मैं वीडियो बनाया हूँ वहाँ पे आएगा। आप उतर गए यूएस में, किसी भी एयरपोर्ट में हो सकता है, लॉस एंजलिस हो सकता है, या फिर न्यूयॉर्क हो सकता है, या फिर न्यू जर्सी हो सकता है। उसके बाद दोस्तों मैं बता दूं आपको कि ये बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, यूएसए में बहुत सारे लोग आते हैं डेली, बहुत सारे लोग तो वहाँ की लोकल सिटीजन्स ही होते हैं, यूएस सिटीजन्स, और बहुत सारे लोग उन्हें बाहर से आते हैं, बहुत सारे, ज़्यादा तो इंडिया से आते हैं और अक्रॉस ग्लोब बहुत सारे लोग आते हैं दोस्तों। और एक अच्छी बात है कि मतलब आपको चेक इन जो भी है, मतलब डॉक्यूमेंटेशन जो होता है, हार्ड कॉपी देने की ज़रूरत नहीं, आप स्कैनिंग कर सकते हैं वहीं पे मशीन से स्कैन करके आपका वीज़ा रीड कर लेता है मशीन, उसके बाद रिसिप्ट आ जाता है। वो रिसिप्ट के साथ आपको लाइन में खड़ना पड़ेगा, बहुत सारा लाइन से, बड़े बड़े लाइन से। इसलिए प्लान करके जाइए कि अगर आपका कनेक्टिंग फ्लाइट है कम से कम दो या ढाई घंटे का मतलब आपके पास टाइम हो, नहीं तो अगला कनेक्टिंग फ्लाइट आप मिस कर दोगे। मैं बोल रहा हूँ फिर से, अगर किसी का प्लान है तो दो या तीन घंटे का कनेक्टिंग फ्लाइट का जो भी टाइम है रखें वहाँ पे, क्योंकि US immigration में थोड़ा टाइम लगता है, बहुत सारे लंबा क्यू है, शॉर्टकट नहीं है। मैं ट्राई कर चुका हूँ, शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। उसके बाद यूएस सिटीजन के लिए सेपरेट लाइन है और नॉन यूएस सिटीजन के लिए सेपरेट लाइन है, डिप्लोमेट्स के लिए सेपरेट लाइन है, उसमें तो हम नहीं जा सकते, हम तो नॉर्मल सिटीजन है। उसमें जब देखिए वहाँ पे बहुत सारे काउंटर्स है, आप मन में लगाए होंगे भाई पता नहीं है कैसे क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, वो क्या क्वेश्चन पूछ रहा है। आपको लगता है कि ये काउंटर में हाँ ये थोड़ा शांत बंदा है, अच्छा सा क्वेश्चन पूछ रहा है, यहाँ पे पास होने का चांस है भले मेरे को मिल जाए। आपको लगा कि मैं एक्स वाई जेड काउंटर में मिलूंगा, हो सकता है कि वो वाला काउंटर वाई काउंटर नो खाली हो जाए, वहाँ पे चले जाए। तो कोई प्रेडिक्शन नहीं है, किसी भी काउंटर में जा सकते हो। Be ready to answer your questions genuinely.
कोई भी काउंटर में जाओ, कोई भी आपका इमिग्रेशन नो जो भी है क्रॉस क्वेश्चन करें इमिग्रेशन क्लियरेंस के लिए, जो भी क्वेश्चन पूछे वो कामली शांति से जो भी जेन्युइन क्वेश्चन आंसर है वही जेन्युइन दे दोस्तों। रखिए क्वेश्चन क्या पूछते हैं, आता हूँ। नंबर वन, सीधा पूछेंगे कि क्यों आए वो ये नहीं पूछेंगे कि कहाँ जा रहे हो, वो बोलेंगे कि क्यों आए हो। यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि किस चीज़ के लिए आए हो। अगर टूरिज्म के लिए आ रहे हो आए हो तो बोले कि I just came for tourism purpose या एक्स वाई जेड जगह पे घूमूंगा, अरे ठीक है। वो दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे कितने दिन के लिए, ये मैंडेटरीली पूछते हैं। यहाँ पे ध्यान से सुनिए, गलती मत करना। आपको आपका जितना दिन का प्लान है, इटिनरी है, कोई प्लान है या होटल बुकिंग है या फिर रिटर्न टिकट आपने बुक किया है, उतना ही एग्जैक्टली बोलना। जैसे कि सेवन डेज के लिए I came for one week और एग्जैक्टली डेट बोल दे कि मैं चार दिन के लिए आया हूँ या फिर दो वीक पंद्रह दिन के लिए आया हूँ, बस ठीक है। ये मत बोलना कि मैं एक महीना के लिए आया हूँ, दो महीना के लिए आया हूँ, राइट। हालांकि वो लीगली सिक्स मंथ का वीज़ा देते हैं, लीगली आप सिक्स मंथ तक वहाँ पे स्टे कर सकते हो, लेकिन ये बोलना नहीं है। जैसे आप बोलोगे एक महीना या दो महीने के लिए आया हूँ, उनको लगेगा कि इसका कोई तो फिटिंग है यहाँ पे, किसी साथ यहीं पे रहेगा ये, या फिर लगेगा कि ये दो महीने के लिए रहना चाहता है, इस बीच में वो जॉब ढूंढेगा, जैसे जॉब मिलेगा यहाँ पे रह जाएगा। तो यहाँ पे भले आपके पास वीज़ा हो, डिपोर्ट कर सकते हैं आपको, इसलिए जो भी एग्जैक्ट प्लान है वही बताएं। अगर आपका प्लान ये क्या दो महीने का है, मान लेते हैं कि आपका दो महीने का प्लान है, अग्रीड, आप बोलोगे मैं दो महीने के लिए यहाँ पे रहना चाहता हूँ, इसमें आपको प्रूफ करना पड़ेगा, जस्टिफाई करना पड़ेगा कि दो महीना तक वहाँ पे क्या करोगे, राइट। इस इसके आई मीन इस केस में जहाँ पे आप बोलोगे डेढ़ या दो महीना तक रहूँगा, आपका इमिग्रेशन इंटरव्यू थोड़ा सा लंबा हो सकता है, ये क्या डेढ़ महीने तक, सभी लोगों का तीस सेकंड में खत्म हो जाता है, आपका डेढ़ या दो महीने तक भी जा सकता है। आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा दो महीने तक क्या करोगे, राइट। जैसे कि हो सकता है कि एक लंबे ट्रेनिंग में आया हूँ, इतने फेजेस का ट्रेनिंग है, ये सारा ट्रेनिंग लूँगा मैं, ये ट्रेनिंग लेने के बाद मेरा करियर में हेल्प होगा, मेरे कंपनी को हेल्प होगा, और, और फिर जो यूएस में कंपनी है उसको भी हेल्प होगा। लेकिन दोस्तों जब ये बोलोगे कि मैं डेढ़ या दो महीने के लिए आया हूँ, एक्सप्लेन करोगे, उस उसको आप वो लोग ध्यान से सुनेंगे, उनको ट्रेनिंग से कोई लेना देना नहीं है, नहीं है, ध्यान से सुनेंगे और एक या दो वर्ड सेंटेंस आपसे पकड़ना चाहते हैं कि उस दो महीना ट्रेनिंग पीरियड में क्या आप कोई काम करने करोगे, करना चाहते हो करोगे। आप आप उन्हों उनको गोली दे के आ रहे हो कि नहीं मैं ट्रेनिंग के लिए आ रहा हूँ, लेकिन वहाँ पे जाके किसी कंपनी में सर्विस दे रहे हो, प्रोडक्शन कर रहे हो, प्रोडक्शन मैं मेंशन कर रहा हूँ, प्रोडक्शन इनकी काम। देखिए B one B two visa में आप घूम सकते हो, किसी मिल सकते हो, ट्रेनिंग ले सकते हो, ट्रेनिंग दे नहीं सकते, ट्रेनिंग ले सकते हो और वहाँ पे कोई काम नहीं कर सकते। टू बी वेरी स्पेसिफिक, कोई भी काम जहाँ पे काम फैक्ट्री के अंदर है, फैक्ट्री के बाहर ट्रेनिंग ले सकते हो, डिस्कशन कर सकते हो, लेकिन फैक्ट्री के अंदर पाँव नहीं रख सकते। समझिए इस बात को, जहाँ पे फैक्ट्री माने प्रोडक्शन फ्लोर, वहाँ पे पाँव नहीं रख सकते।
फैक्ट्री में एग्जांपल दे रहा हूँ, किसी ऑफिस में भी, ऑफिस बिल्डिंग के अंदर जा सकते हो, उस बिल्डिंग में एक मीटिंग रूम रहेगा या फिर या फिर यू नो काम करने का ऑफिस रहेगा, प्रोडक्शन फ्लोर, मीटिंग रूम में बैठ सकते हो, आके बात कर सकते हो, लेकिन उस प्रोडक्शन फ्लोर में आप पाँव नहीं रख सकते। अगर ये चीज़ बोल दिया आपने इंटरव्यू में, आप वो आई मीन इमिग्रेशन में आपको डिपोर्ट कर देंगे, वापस भेज देंगे, अप्रूव नहीं करेंगे। बोलने का तात्पर्य यह है कि अगर लंबे समय के लिए जा, जाना चाहते हो, जस्टिफिकेशन एक्सप्लेनेशन 100% क्लियर बनाइए, प्रिपेयर कीजिए, और उसके बाद कहीं भी कहीं भी नोट कीजिए कि कहीं भी जॉब रिलेटेड बात नहीं आना चाहिए। उनको ये नहीं लगना चाहिए कि आप जाके वहाँ पे कुछ काम करोगे या फिर प्रोडक्शन करोगे या फिर काम ढूंढोगे। क्लियर? ट्रेनिंग लोगे, ट्रेनिंग लेके वापस आ जाओगे, दैट्स इट, हो गया। तीसरी बात, कुछ क्वेश्चन में मेरे को कनाडा में पूछा था ये, राइट, यूएस में नहीं पूछा, कनाडा में पूछा था कि आप कनाडा में कहाँ जा रहे हो। देखिए कनाडा में आ चुका हूँ मैं, वो बोले कनाडा में कहाँ जा रहे हो, तो मेरे को याद था, अच्छा से बोल दिया कि मैं टोरंटो जा रहा हूँ, और मैं दूसरा टोरंटो में एग्जैक्ट लोकेशन बताना चाहता था, बताने वाला था, वो बोला कि no that's fine, it's okay, रोक दिया, क्योंकि उसको लगा कि मैं प्रिपेयर करके आया हूँ, मैं जो लिखा हूँ जो बोला हूँ जेन्युइन है। तो यूएस में भी पूछ सकते हैं कि भाई कहाँ जा रहे हो, तो थोड़ा सा ध्यान रखें, लोकेशन मतलब याद रखिए, बाहर करने की जरूरत नहीं, थोड़ा सा लोकेशन याद रखिए कि भाई कहाँ कहाँ जाने वाले हो, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये बहुत कम पूछा गया है कुछ लोगों को, यानी कि नहीं पूछा, पूछा गया है, बहुत ही कम पूछते हैं। वो बोलेंगे यो आप बोलो कि जैसे मैं किससे मिलने के लिए आया हूँ या फिर घूमने के लिए आया हूँ एक हफ्ते के लिए, या फिर बिजनेस वीज़ा पे आया हूँ एक हफ्ते के लिए, वो बोलेंगे हाँ गुड, आई मीन अभी देखिए आपको, वो बोलेंगे आपको ऑफर करेंगे, देखिए आपका यूएस वीज़ा तो है मल्टीपल एंट्री, और actually speaking you know US government encourage करना चाहता है टूरिज्म के लिए, वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर ठहरे, so why don't you stay for longer time, आपको सिक्स मंथ तक वैलिडिटी है, आप ज़्यादा टाइम तक रह सकते हो, रह के जा सकते हो। आई मीन जो भी प्रिपेयर किए हैं वो बोलेंगे no I am not interested, मेरे को काम है, मैं का, काम खत्म करके एक या दो हफ्ते में घूम के वापस जाऊँगा, मेरे को जॉब ज्वाइन करना है। लेकिन कुछ लोग बिना सोचे बोलते कि हाँ इज इट, ठीक है मैं दो महीने के लिए रहूँगा, तीन महीने के लिए रहूँगा, वो रिजेक्ट कर देंगे, वापस भेज देंगे। वो आपका टेस्ट लेना चाहते हैं। मैं रिपीट करता हूँ, ज़्यादा पूछते नहीं, कभी कभी पूछ लेते हैं कि भाई आप ज़्यादा भी रह सकते हो छः महीने तक, क्यों आप सात दिन में वापस जाना चाहते हो, I mean रह सकते हो। या फिर ये भी बोल सकते हैं कि भाई देखो छः महीने का मतलब वैलिडिटी है, आप छः महीने तक यहाँ पर रह सकते हो, तो कैसे भी आप घूमने के लिए आ रहे हो, खर्चा ज़्यादा है, why don't you work here for couple of months, कुछ महीनों के लिए यहाँ पे जॉब करो, उसके बाद जैसे वीज़ा वैलिडिटी खत्म हो रहा है चले जाओ। देखिए नोट कीजिए वो कैसा पकड़ रहे हैं, वर्क करो माने कि वो प्रोडक्शन काम करो बोल रहे हैं, आपने हाँ बोल दिया ठीक है, मतलब आप मान गए कि टूरिज्म वीज़ा में या बी वन वीज़ा में आके जॉब करना चाहते हो, उधर ही कैंसिल कर देंगे, भेज देंगे, या फिर वो क्रॉस क्वेश्चन पूछेंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन में अगर आप हाँ करने के बाद अप्रूव होने का या फिर इमिग्रेशन क्लियर करने का बहुत ही चांस कम होता है। इसलिए जब क्वेश्चंस का आंसर दोगे सोच समझ कर देना। रिमेंबर थंब थंब रूल एक ही है, B one B two visa non production visa है, नॉन इमिग्रेंट, सिर्फ वहाँ पे जाके आना है।
दिमाग में रखिए कि वहाँ पे काम नहीं करना है, ज़्यादा दिन नहीं रहना है, काम करने का ढूंढने का भी नहीं है, बस वही दिमाग करिए रखिए, आपका इमिग्रेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। कुछ सवाल ये भी देखा हूँ कि जैसे आप देखिए बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हो, ज़्यादा ये सवाल नहीं पूछते हैं। अगर आप पर्सनल ट्रिप पे जा रहे हो, यानी कि टूरिज्म के लिए या किसी से मिलने के लिए, वो पूछ सकते हैं कि मतलब या कहाँ पे रहोगे, होटल में रहोगे या किसी घर में रहोगे, होटल बुकिंग हुआ है क्या, कब वापस जाओगे, मतलब रिटर्न टिकट है क्या, आप अपना एक्सपेंस ये एक हफ्ता या दो हफ्ता के लिए आए हो, कैसे एक्सपेंस करोगे, आपके पास कैश है क्या, या फिर आपके पास क्रेडिट कार्ड है, कैसे एक्सपेंस करोगे, आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। देखिए मैं इतना सारा क्वेश्चन बोला, पाँच छः क्वेश्चन, ये सारा नहीं पूछेंगे, दो तीन क्वेश्चन पूछेंगे, राइट। तो ये देखने के लिए चाहते हैं कि जब आप इंडिविजुअली जाते हो वहाँ पे खर्चा ज़्यादा है, राइट, कितने भी दिन के लिए आए हो, तो वो टेस्ट करना चाहते हैं कि are you capable enough to take care your own expenses और नॉट, कि कोई नहीं चाहते कि कल के दिन कुछ हो जाए, मतलब यूएस गवर्नमेंट पे लाइबिलिटी बन जाए आप, ये नहीं हो कि मतलब यूएस गवर्नमेंट आप पे खर्चा करे, वो कोई कोई भी कंट्री नहीं चाहता है, राइट। वो इसलिए वो इमिग्रेशन, वीज़ा, पासपोर्ट सब है, राइट। तो इसलिए मेरा मानना है कि जब जा रहे हो यूएस, मतलब एक देखिए जब एयर फ्लाइट में जा रहे हो तो फ्लाइट का इंश्योरेंस तो होता है, लेकिन आपका पर्सनल इंश्योरेंस नहीं होता। जब कॉर्पोरेट से जा रहे हो ऑफिशियल ट्रिप पे, वो मैंडेटरीली इंश्योरेंस बनाते हैं, लेकिन आप पर्सनली जा रहे हो, मुझे पता है कि ज़्यादा ज़्यादातर लोग इंश्योरेंस नहीं बनाते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ट्रैवल इंश्योरेंस बनाना ज़रूरी है जब आप जा रहे हो। सात दिन के लिए जाते हो तो सात दिन का बनाइए, प्रीमियम बहुत ही कम है लेकिन कवरेज ज़्यादा है। जब मैं बोल रहा हूँ कि ट्रैवल इंश्योरेंस एक्सीडेंट का नहीं है, अगर कुछ हो जाएगा हॉस्पिटैलिटी भी वो कवर करता है, मेडिक्लेम, यहाँ पे सुना होगा आपने मेडिक्लेम, अगर आपको कुछ कोई बीमारी मर जाए या बुखार जो भी हॉस्पिटलाइजेशन हो जाए तो मतलब इंश्योरेंस कवर कर लेगा। मान लीजिए आपके पास इंश्योरेंस नहीं है, ऐसे कैश लेके चले जाए, एक तो आपके पास कितना ही पैसा हो आपके हाथ से देना पड़ेगा लाखों रुपया, वहाँ पे तो बहुत कॉस्टली है। या फिर आपके पास पैसा कम है या नहीं है, अटक गए वहाँ पे यूएस गवर्नमेंट पे लाइबिलिटी हो गए, वो भी प्रॉब्लम है। इसलिए पॉइंट नंबर वन, आप इंश्योरेंस मैंडेटरीली कीजिए, हाथ से थोड़ा पैसा देना पड़ेगा लेकिन कीजिए। दूसरा बात, थोड़ा कैश लेके जाइए, आपके कितने दिन है उसके रेशियो के हिसाब से। तीसरी बात, कोई एक या दो क्रेडिट कार्ड्स लेके जाइए, मैंडेटरी है, क्योंकि भरोसा नहीं है कब का कब क्या काम आ सकता है, दोनों लेके जाइए, ठीक है। और दोस्तों कुछ सवाल ये भी पूछ सकते हैं कि देखिए आपने दोनों के दोनों डोसेस लिए या नहीं, हालांकि वो आजकल तो पासपोर्ट में लिंक्ड है, फिर भी पूछेंगे कि मतलब डोसेस लिए या नहीं। सर्टिफिकेट नहीं मांगेंगे लेकिन आप रेडी रखिए, सॉफ्ट कॉपी या हार्ड कॉपी सर्टिफिकेट दिखाइए। और दूसरी बात ये भी देखेंगे कि मतलब आपको कोई अदर बीमारी है। देखिए दोस्तों वही बीमारी के लिए नहीं, कोई भी बीमारी, आपको कोई लॉन्ग टर्म बीमारी है, एलर्जिक बीमारी है क्या, वो पूछेंगे, क्योंकि ये पूछा गया है पहले भी। आपको बोलना है नहीं, अगर नहीं है तो नहीं है तो मैं मतलब डॉक्यूमेंट के साथ या फिर हॉस्पिटल बिल के साथ आपको मतलब डॉक्यूमेंट के साथ आपको उनसे बताना पड़ेगा। आज की वीडियो में लास्ट क्वेश्चन बोलूँगा मैं, क्या पूछा था एक्चुअली मेरे को कहाँ पे पूछा था बोलूँगा।
मैं यूएस गया था, उसके बाद कनाडा गया था। कनाडा से मेरे को इंडिया आना था दोस्तों, लेकिन वहाँ पे क्या था कि Canada to India direct flight नहीं था। कनाडा टू मेरे को फिलिपिलिया जाना था, मतलब वो क्या बोलते हैं यूएस में ही आता है, वहाँ से मेरे को इंडिया का फ्लाइट लेना था। बोलने का मतलब है कि मेरे को कनाडा से US immigration क्लियर करना था। ये क्वेश्चन मार्क ये तो मुझे मुझे तभी भी हंसी आ रहा था कि भाई ये क्या चीज़ है, राइट। वहाँ पे पूछा गया था एक क्वेश्चन की, नॉर्मल तो हो चुका था, एक क्वेश्चन ये पूछा कि मतलब आर यू कैरिंग एनी, कुछ तो पूछा था, मेरे को समझ में नहीं आया, वो पंजाबी था इंडियन था, कुछ तो पूछा था कि are you carrying any pets या फिर are you carrying any medicine, कुछ तो पूछा था वो, इतना चीज़ याद है मेरे को। मैंने बोला नो। उसके बाद मैंने खुद बोला कि see I am going back to India, मैं इंडिया वापस जा रहा हूँ, ये तो खाली क्या बोलते हैं कनेक्टिविटी फ्लाइट है यहाँ पे, इसलिए इमिग्रेशन हो रहा है। वो उस वो सुनने के पहले बोला कि ठीक है थैंक यू जाओ बोल के बोल दिया मेरे को। ये क्वेश्चन मार्क अभी तक है कि मतलब मेरे को जैसे मतलब इंडिया वापस जा रहा हूँ तो US immigration क्यों, एग्जिट इमिग्रेशन हो सकता है, I don't know, क्योंकि सेम फॉर्मेलिटी मैंने वहाँ पे भी किया था जो मैंने यूएस एंट्री होते किया था। तो ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, ध्यान ध्यान से जवाब देना, सुन लेना पहले क्वेश्चन क्लियरली, उसके बाद जवाब देना कि नो, जो भी आपका रिलेटिव आंसर है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। तो ये छोड़ के भी और भी क्वेश्चन हो सकते हैं जो आ, आज के दिन पे मुझे याद नहीं आ रहा। अगर आपको लगे कि कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं आप मेरे को पूछिए, मैं और भी कवर करने की कोशिश करूंगा अगले वीडियो में या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। दोस्तों इसी तरह दोस्तों बहुत लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं, जैसे मेरा अगला वीडियो होगा दोस्तों, आ, मैं बोलूँगा किस में होगा, देखिए ये वीडियो, पहली बात ये वीडियो पूछा था आईडी टीवीसी वॉलीबॉल क्लब से, और दूसरा वीडियो बनेगा explain explain B one B two visa renewal process और ड्रॉबैक फैसिलिटी उसमें बनाऊंगा। उसके अलावा अनिल सहगल जी ने पूछा है कि डी एस वन सिक्सटी का नया वीडियो बनाइए। देखिए डी एस वन सिक्सटी का वीडियो बनाना इतना आसान नहीं है। देखिए टेक्निकली तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिस्टम वगैरह है, मैं बना सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे देखिए पासपोर्ट नंबर देना पड़ता है, राइट। मेरे को सोचना पड़ेगा कि कैसे बनाऊँ, इतना आसान नहीं है, क्योंकि फिलअप करना, एप्लीकेशन भरना वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमें पासपोर्ट नंबर देना पड़ता है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी पासपोर्ट है, वीज़ा है, तो मैं देख रहा हूँ कि किस तरह से कर सकता हूँ। तो मैं सोच के बताऊँगा, देखूँगा कि मैं कैसे बना सकता हूँ, कब तक बना सकता हूँ। उसके बाद धवल जी पूछ रहे हैं कि B one B two visa interview का क्वेश्चंस और आंसर्स, मतलब जो वीज़ा के लिए, इस वीडियो में मैं इमिग्रेशन के लिए किया था, ये वीज़ा के लिए नया इंटरव्यू क्वेश्चन पूछ रहे हैं। हाँ डेफिनेटली ये बहुत दिन से करने का प्लान किया था मैं, तो नहीं हुआ। मैं अभी टाइम लेके मतलब स्ट्रक्चर्ड मैनर में ये लेटेस्ट 2022 में क्या क्या पूछ सकते हैं वीज़ा के लिए, मैं जल्द से वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों इतना था आज के वीडियो में। और मैं देख रहा हूँ कि वीडियो के कमेंट्स कॉलम में बहुत सारे लोग क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस मैं वहीं पे रिप्लाई कर रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन नहीं कर पा रहा हूँ, तो जिसका क्वेश्चन पिकअप नहीं किया सॉरी, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा। उसके बाद ज़्यादातर क्वेश्चन मैं आइडिया है कि मैं हर हफ्ते अभी या तो सैटरडे या तो संडे में हर नाइट को, रात को टाइम पता नहीं है, आठ या दस के बीच में लाइव आऊँगा। उस लाइव में दोस्तों मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का आंसर करने की कोशिश करूँगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस यानी कि वीडियो का कमेंट्स में जो है उस क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करूँगा। और जो भी क्वेश्चन आप लाइव में पूछेंगे, लाइव वीडियो में, उसका भी स्पॉन्टेनियसली मैं आंसर करने की कोशिश करूँगा। इसलिए अगर आप नो इस चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बिल को हिट करके ऑल सेलेक्ट कीजिए, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ आप मेरे से जुड़ सकें और आपका जो भी लाइव क्वेश्चन हो पूछ सकें। ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं बहुत सारे लोग देख रहा हूँ कि मेरे को डायरेक्टली ईमेल कर रहे हैं, मेरा मोबाइल नंबर पूछ रहे हैं, ईमेल में बहुत सारा उनके केस रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहे हैं। देखिए जो मैं वीडियो बना रहा हूँ सबके लिए बना रहा हूँ, जो कमेंट सेक्शन में मैं आंसर कर रहा हूँ वो जो आंसर कर रहा हूँ सबके लिए है, मतलब सब लोग रीड कर सकते हैं तो उनके लिए भी हो सकता है। अब आप पर्सनली पूछेंगे आपके केस के बारे में दोस्तों, वो सिर्फ आपके लिए होता है, राइट, दूसरों के लिए हेल्प नहीं हुआ। तो अगर ये हेल्प मेरे से चाहिए आप केस बाय केस बेसिस, इसके लिए आपको मैं हमारे वीडियो में यू नो ये मेंबरशिप लेना पड़ेगा। जो भी आपको ईमेल सर्विस चाहिए या फिर you know telephonic one to one consultancy चाहिए, b1 b2 visa या फिर जो भी रिलेटेड यूएस वीज़ा में आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा, तभी मैं आपसे ईमेल में इंटरेक्शन कर पाऊँगा या फिर मोबाइल से या वीडियो कॉल से इंटरेक्शन कर पाऊँगा। तो ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो तक मिलता हूँ। आप तब तक टेक केयर और all the best for you know people who have applied for the visa and got the interview slot, जो जाके अब इंटरव्यू अटेंड करेंगे। All the very best.